दोस्तों अगर आप लोग अपने YouTube वीडियो को जल्दिवाजी में वाइरल करने के चक्कर में ज्यादा वीज पाने के लिए ज्यादा और उल्टा सिधा या गलत टैक्स डालते हैं आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को YouTube वीडियो पर ज्यादा और उल्टा सिधा या गलत टैक्स डालने के तीन एसे नुक्सान के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसे अगर आप लोग करते हैं तो आपके YouTube चेनल को भारी नुक्सान हो सकता है तो दोख्तों सबसे पहला है अगर आप लोग अपने YouTube वीडियो पर ज्यादा और उल्टा सिधा या गलत टैक्स डालते हैं तो YouTube इसे स्पेम मानेगा तो दोख्तों यहाँ पर एक और बात किलियर करना चाहूंगा उल्टा सिधा या गलत टैक्स का मतलम यहाँ पर होता है ऐसा टैक्स जो आप की वीडियो के कंटेंट से समद्धित ना हो उसे उल्टा सिधा या गलत टैक्स कहते हैं तो दौस्तों दूसरा है अगर आप लोग अपनी वीडियो पर उल्टा सिधा टाइक्स डालते हैं तो YouTube के एलगोरिदम आपकी वीडियो को साई से नहीं समझ पाता है जिससे आपकी वीडियो के रैंकिंग पर भी असर पड़ता है दौस्तों तीसरा है अगर आप लोग अपनी वीडियो पर गलब टाइक्स डालते हैं तो YouTube आपके चैनल पर पेनल्टी भी लगा सकता है जिसमें आपके YouTube चैनल को दिमोनेटाइज या दिरैंक किया दा सकता है तो दौस्तों मुझे उम्मीद है कि इन तीनों में से गलतियां आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि क्या गलतियां नहीं करनी है तो दोस्तो अगर आप लोग इन तीनों में से कोई भी गलती करते हैं तो इन गलतीयों से बचे आप लोग वरना आपके चैनल पर काफी बुरा असर पड़ सकता है तो दोस्तो मुझे उम्मीद है कि इस छोटी सी वीडियो में आप लोगों को काफी कुछ सीखने को मिला होगा तो दोस्तो मेरी जानकारी कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो लाइक कमेंट और सेयर करें साथ ही जो नए हैं सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो के लेटिफिकेशन आप लोगों के पास आती रहे तब तक के लिए बाए मिलेंगे अगले वीडियो पर